जिनके उपर बुरी आत्माओं का साय रहता है। लोग यहां पर आते हैं, समझ रहे हैं और उनको यहां पर आने के बाद, बालजी की सक्तियों के कारण उनको इस चीज से छुप क्राण, इंसे निवारण होता है? जी बिल्कुल लिए उसके लिए यहां पर जिसके भी घर में भूत बाधा तंत्र बाधा प्रेट बाधा इत्यादी होते हैं उसके लिए भागते यहां पर आते हैं काले कपड़े में नारियल बांधने के पश्चाथ जो भी ग्रशे तो जो भी पीड़ी तो इससे जो भी मरी जो होते हैं उनको यहां पर मंगलवार की पेशी करना होता है 21 मंगलवार यहां आकर के महाधरवार लगता है प्रेद बाधाओं के लिए पुर्वार असकारदर्स को इस वक्त मैं आ चुका हूँ छहतर पूर के बागेश्वर धाम में और यह मद्ध प्रदेश में पड़ता ह यह धाम बहुत सारी माननेताएं हैं यहां की क्योंकि यहां पर जो है बाला जी महराज का दर्सन करने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं समझ रहे हैं यहां पर हमारे साथ पुजारी जी हैं बाला जी महराज बागेश्वर धाम के और यह पूजा यही कराते हैं और इन स लिए जगे को लेकर इस स्थान को लेकर अखिरमानेता हैं क्या है। तो वरत्वान में तीन वर्स हो गए। अच्छा जिस तरह से आप यहां पर देखा जा रहा है, इस जगह को लेकर काफी ज़्यादा इस वक्त लोग प्री हो रहा यह जगह, तो ऐसी क्या जो है स्रद्धा रहती है ऐसा क्या होता है मतलब क्या इसका मानता है जिससे लोग आकरसित होते हैं देखिए बागेशवरवाला जी वैसे देखा जाए तो हरमान जी के किरपा हर जगा है लेकिन जिस प्रकार हवा सम्पूण ब्रह्मार्ण में व्यापत है लेकिन हवा को यदि हमारा टायर पंचर हो जाए तो उसमें हवा भरवाने के लिए किशी विसेश अस्थान में जाना होता है उसी तरह हनुमान जी तो हर जगां पर हैं हर अस्थान पर हैं लेकिन कहीं पर किशी विसेश के लिए हैं यहां पर बागेश्वरवाला जी के लिए यहां पर जो अस्थान है इस अस्थान की मानता यह है कि यहां पर भक्त जो भी मनोकामना है जो भी मनोभाव में जो भी मनोकामना है लेकर के आते हैं रोग बाधा या फिर कोई भी सकारात्मक मानता है जो भी हो या फिर घर में नाक यहां पर बहुत बड़ी मानता है कि अगर आपके ऊपर बुरी आत्माओं का साया है या कुछ भी भूत प्रेत का वो है अगर यहां पर आते हैं तो यह सब सारी दुख बाधा इनसे निवारन होता है? जी बिल्कुल निए उसके लिए यहां पर जिसके भी घर में भूत बाधा तंतर बाधा प्रेत बाधा इत्यादी होते हैं उसके लिए भागते यहां पर आते हैं काले कपड़े में नारियल बांधने के पश्चात जो भी ग्रशे तो जो भी पीडित इससे जो भी मरीज होते ह उनको यहां पर मंगलवार की पेशी करना होता है 21 मंगलवार यहां आकर के महा दर्वार लगता है प्रेत बाधाओं के लिए भूद बाधाओं के लिए यहां आकर के प्रेत राशरकार के दर्वार में बैठना होता है जैसे जैसे उनकी पेशियां खतम होती है उससे प्रकारे यहां पर जो भी शन्याशी बाबा की सेनाय हैं उनकी सभी बाधाओं को हर लेती हैं आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सारे लोग आए हुए हैं यहां पर दिखा दीजे और बाला जी का भी दर्शन लोगों को करवा दीजे और इधर दिखा यह लोगों का भीड काफी ज़्यादा है जिनके उपर बुरी आत्माओं का साय रहता है वो लोग यहां पर आते हैं समझ रहे हैं और उनको यहाँ पर आने के बाद बाला जी की सक्तियों के कारण उनको इस चीज से छुटकारा मिलता है अच्छे यह ताइए यहाँ पर मंगलवार को ही ज्यादा भीड रहती है भीड तो ऐसे नित्य प्रतिदिन होती है परंतु मंगलवार सनिवार विशेष जिसको वर्तमान में 6 लाग 7 लाग तक समुदा आती है पेशी के दरबार लगती है उसमें और अतिधिक भीड़ होती है पूजा अरचना आप आप ही कराते हैं यहां पर बाला जी जी अभी तो आदेशा नुसार बाला जी की शेवा में हमी है महराजी कब आते हैं गुर्दी भगवान को जब समुदाय कम होता है तो यहां दर्शन के लिए पधारते हैं या विशेश पूजन के लिए पधारते हैं बाकी समुदाय अतिधिक होने के कारण नित्य प्रति दिन बाला जी के दर्शन है तो नहीं पधार पाते हैं जादा तर लोग क्याते हैं बाबा जी मतलब जो पंडित धीरेन महराज जी हैं उनसे मुलाकात करने के लिए भी आते हैं बहुत सारे लोग उनके शाद साथ ही पहले तो भक्ते यहां पर आते हैं बागेश्वर बाला जी शरकार के दर्शन करने साथी साथ गुर्दे भगवान के जपीट पे विराजमान होते हूं उनका भी दर्शन लाभरजित करके ही बगत जाते हैं हमारे उत्तर भारत से भी देखा जाए दिल्ली वगएरा से भी बहुत सारे भक्त यहां पर आने लगे हैं तो आपको क्या लगता है आने वाले समय में यह कहीं न कहीं अपने देश का लोग प्रिये सबसे ज़्यादा लोग प्रिये इस थानों में सामिल होगा और और भी ज सभी ज़्यादा वो और भी आगे आने की संहाओना है क्योंकि यहां पर आने वाले प्रतीक्ष द्धालों के जोभी मनो भाव जो भी मनो रूंसी जो भी नामनाय होते हैं शिग्री बालाजी सरकार उनकी मनो कामनाओं को पूर्ण अधार देखते हूए देंबल होते देखत इस लिए अभी तो वर्तमान में आही रहे हैं आगे भी आते रहेंगे बाला जी की जमीन से कितने उचाई पर ये इस्थान इस्थित है जमीन से तो फिर आठ फिट उचाई पर है आठ फिट की आठ फिट उचाई पर जमीन से इस्थित है और आपके साथ यहां पर पूजा करवाने के लिए और लोग भी रहते हैं कि सिर्फ आप ही है और भी है शेवक हैं और भी है यहां पर इबाला जी की चरणों में जो भी और भी सेवक है और बाकी धिरेन जी महराज अ पर जब कोई विशेश मुहूर्त इत्यादी कोई विशेश पर्व और समुदाय अत्यदिक हुए पहले तो गुर्दे भगवान इहां पर नित्य प्रतिदिन पधारते थे लेकिन वर्थमान की स्थिस्टी समुदाय अत्यदिक बढ़ने के कारण नित्य शंभव नहीं हो पात दिखा दिजे दखिए यह जो दर्शन करने वाले जो स्रधालů हैं जो यात्री हैं वो देख सकते हैं लोग को आये हुए हैं समझ रहे हैं इनके अंदर स्रधा यही रहता है कि बाला जी का एक दर्सन कर लिया जाए और यहां आपर आने के बाद बाला जी के दर्सन के प्रति ये लोग मंतर मुग्ध हो जाते हैं उनका दर्सन करने लगते हैं और आप भी इधर से दिखा दीजे अच्छे से दिखा दीजे और आप देखिए दर्सन कर लिजे बाला जी महराज का और देख रहा है। उनसे क्या चाहिए गया। प्र pickup क्या गीन पर हे खागि हए धालुओं से एक ही बात कहना चाहोहूंगा की भागिशत मतंडरिशसरर जेशं। एमार्मंडरीशत्व से जुड़ें और अस्थानों से हरिजगों से जुड़ें। सबी वक्ते यहां पधारें और यहां की महिमा को देख करके स्वयम का अनुभो करें। उन्हीं लोगों के लिए संदेश है कि इधर उधर कहीं पर भी अपने धन को नश्ट ना करें। जोकी बागेश्वर धाम पूनता निशुलक है। यहां पर वास्तवी कि यदि बालाजी के शक्तियों की कृपा होगी, यदि बालाजी के सक्तियों में ताकत होगी, तो निश्ट लूप से आपकी जो भी बाधाये हैं, जो भी समस्या हैं, उसका निदान होता है और जो भी आ आते हैं बाधाय से निवारण हे तू उनको निदान यहां पर निश्चीत रूप से मिलेगा बाबा जी पंडित धीरेन महराज जी लोगों का बहुत सारे लोगों का साधियां करवाते हैं गरीब लोगों का मदद भी करते हैं यह क्या बात है इसमें सच है जी हर वर्ष यहां पर ऐसे बहन बेटियों का बीवास संपन न करा जाता है जिनके माता पिता नहीं है या फिर आर्थिक स्तिति उनकी ठीक नहीं है या फिर यह इनके प्रकारण जो भी उनकी समस्यां है और हर वर्ष की बहन बेटियों का यहां पर बीवास संपन न करा जाता इस वर्स 121 कन्याओं का महाशिवरात्री के दिन धाम के तरफ से ही उनका विवाश शंपन करा जाएगा जान लीजे दर्सकों आपको बता दें यहाँ पर यहाँ का जो ट्रस्ट है इस ट्रस्ट से पूरी तरह से लोगों का मदद किया जाता है जितना भी दान का पैसा आता है वो पूरा गरीबों के हित के लिए लगाया जाता है जे बिलकुल यहाँ की शंपूर्ण चोड़ोत्री गरीब बहन बेटियों के बिवाह में एवं यहाँ पर आश्रम के द्वारा संचालित नित जो भी श्रधालू आते हैं जो भी गरीब आत पर देख सकते हैं बाकी देख लीजिये स्रधालू दर्सन करने वाले आते रहते हैं हमेशा और यही है मानिता यहां की यही है स्रधा यहां की अगर आपको यहां पर आना है तो एक बार आईए जरूर दर्सन करिए और फिर उसके बाद आपको पता चलेगा कितनी सकती है बहुत बहुत धन्यवाई